Hello friends, this is Ritu and welcome to study more knowledge. तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं CTET के लिए नया बैच, वो भी Hindi का। तो Hindi का जैसे कि आप जानते ही हैं कि जो पोर्शन होता है वो थर्टी मार्क्स का होता है। इसमें फिफ्टीन मार्क्स के लिए तो Hindi कंटेंट होता है और फिर फिफ्टीन मार्क्स का होता है Hindi पैडागोजी का सेक्शन। तो Hindi कंटेंट की हम पहले प्रिपरेशन करेंगे, उसके बाद Hindi Hindi पैडागोजी को प्रिपेयर करेंगे। तो Hindi कंटेंट में हम क्या करेंगे कि जो जिन टॉपिक से भी Hindi कंटेंट में पूछा जाता है क्वेश्चंस को, उन टॉपिक्स को हम कवर करेंगे। ऐसा नहीं है कि पूरी ग्रामर हम पढ़ने वाले हैं, हम सिर्फ उन्हीं टॉपिक्स को करेंगे जो भी जिनसे अभी तक ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं, और बहुत ही शॉर्ट में करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जितना एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है उतना ही हम इसमें करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। इसमें मैंने जो थियरी है उसके साथ साथ मैंने कुछ प्रीवियस ईयर भी लिए हैं, मतलब कुछ क्या ऑलमोस्ट सभी प्रीवियस ईयर मैंने ले लिए हैं जो भी आपके इस टॉपिक से रिलेटेड पूछे गए हैं। और इसी तरह से हम इस सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। जो भी टॉपिक हम करेंगे उसको प्रीवियस ईयर्स के साथ ही अच्छे से समझेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है ये क्लास। चलिए शुरू करते हैं। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो पसंद पसंद आए तो लाइक शेयर करें और चैनल को SUBSCRIBE करें। सबसे बात करेंगे हम उपसर्ग की, क्योंकि हम आज इस वीडियो में पढ़ेंगे उपसर्ग और प्रत्यय। तो उपसर्ग क्या होता है, इंग्लिश में इसे बोला जाता है PrefixCTET। उपसर्ग होते हैं जो शब्द के स्टार्टिंग में जोड़े जाते हैं। किस तरह से, और वो शब्द कैसा होता है हमारा, उसे हम बोलते हैं मूल शब्द। किस तरह से अभी देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए शब्द एक है आपके पास हार। हार नाम का शब्द है और हार का अर्थ आप जानते ही हैं कि हार का अर्थ होता है पराजय। हार का मतलब होता है पराजय। अब ये हो गया हमारा मूल शब्द। ये जो है ये शब्द हमारा मूल मूल शब्द है। इसमें हम स्टार्टिंग में कुछ शब्द जोड़ेंगे इसके अर्थ में परिवर्तन करने के लिए। जैसे हमने प्र जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, प्रहार।
ये बन गया प्रहार और इसका अर्थ हो गया है अब चोट करना। चोट करना इसका अर्थ हो गया है। पहले जिस, जो इसका अर्थ था वो था पराजय। जब ये मूल शब्द में था अपने, तो ये इसका अर्थ बन रहा था पराजय, मतलब हार। लेकिन जैसे ही हमने प्र उपसर्ग इसमें जोड़ दिया, इसका अर्थ ही बदल गया और ये बन गया प्रहार, तो इसका मतलब होगा चोट करना। इसी तरह से उपसर्ग को हम ऐड करते हैं। और आपको कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि इस शब्द में कि उपसर्ग कौन सा है। जैसे आपको प्रहार शब्द दे दिया गया है और आपसे पूछा जाएगा कि इसमें उपसर्ग कौन सा है, तो उपसर्ग उपसर्ग पहचानने के लिए सबसे अच्छा मेथड यही होता है कि आप मूल शब्द को अलग कर लें, आपको अपने आप ही उपसर्ग मिल जाएगा। तो ये बहुत ही इजी मेथड है, इसी मेथड से आप करेंगे अगर तो उपसर्ग आप इजीली पहचान पाएंगे। कुछ उपसर्ग देख लेते हैं। देखिए हिंदी में वैसे तो हमारे जो एग्ज़ाम में जो आते हैं उपसर्ग वो हिंदी के ही आते हैं। हिंदी में बाईस उपसर्ग हैं, उनको एक एक नज़र देख लेते हैं, ज़्यादा आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, एक नज़र देख लेंगे। तो आपको क्या करना है, मूल शब्द से उपसर्ग को अलग करना होता है जो आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन। तो मूल शब्द पहचान लेंगे तो अगर आप एक एक बार ये उपसर्ग देख लेंगे कि कौन-कौन से उपसर्ग होते हैं तो आप इजीली फाइंड आउट कर पाएंगे। तो जैसे अति, अधि, अनु, अप, अपि, अभि, अव, आ, उत या उद, उप, तो ये सब उपसर्ग होते हैं। बाकी ये हैं, यहाँ पर कुछ दिए हुए हैं, नी, निस, निर, अनि, परा, परी, प्र, जिसकी हमने बात करी थी, प्रति, वि, सम, सु। तो ये थे कुछ उपसर्ग जिनकी हमने बात करी थी। इनसे अलग उपसर्ग जनरली नहीं पूछा जाता है। तो आपको कैसे करना है, जैसे मैंने बताया है, मूल शब्द को अलग कर लें। मूल शब्द जो होगा वो उसका कुछ ना कुछ अर्थ होगा, आपको ये ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कोई भी शब्द आपने निकाल दिया, अलग कर दिया, उसका कुछ ना कुछ अर्थ होगा, वही हम-, हमारा होता है मूल शब्द। ऐसा नहीं है कि कोई भी शब्द आप अलग कर देंगे। ऐसे ही अब देखिए उपसर्ग, वो तो हमने सिंगल उपसर्ग वाला देख लिया। अब अगर बात करें कि डबल उपसर्ग भी होते हैं, मतलब दो उपसर्ग भी आते हैं किसी किसी वर्ड में, तो उनके एग्जाम्पल यहाँ पर दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए दो उपसर्ग यूज़ किए गए हैं, प्रति भी यूज़ किया है और अप भी। ये हमारा हो गया मूल शब्द, तो मिल, मिलकर क्या बन गया, प्रत्ययवाद।
ऐसे ही समालोचन में सम प्लस आ, तो ये दो इसमें उपसर्ग का यूज़ हुआ है और लोचन इसमें मूल शब्द है। तो मूल शब्द की पहचान कैसे करेंगे कि मूल शब्द हमेशा अर्थ वाला होगा, अर्थहीन नहीं होगा, बिना अर्थ वाला नहीं होगा, उसका कुछ ना कुछ अर्थ निकलेगा तो वो हमारा कहा, कहा जाएगा मूल शब्द। ऐसे ही व्याकरण का अगर हम करेंगे तो वी, आ और करण, करण हो गया मूल शब्द, बाकी हो गए उपसर्ग। ऐसे ही बाकी शब्दों में भी हो जाएगा, तो डबल डबल उपसर्ग इसमें यूज़ किया गया है। अब उपसर्ग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आए हैं। अगर बात की जाए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की CTET में जो पूछे गए हैं, तो उपसर्ग से काफ़ी कम क्वेश्चन आए हैं, लेकिन फिर भी आपको प्रिपेयर रहना होता है, क्या पता कब क्वेश्चन कर लिया जाए। तो इसमें हम देखेंगे, सबसे पहला क्वेश्चन है, आत्म उप-, उपसर्ग किस शब्द में नहीं है। ये नवंबर 2012 में पूछा गया था क्वेश्चन। तो अगर हम मूल शब्द इसमें से पहचानें तो फर्स्ट में अगर हम देखेंगे तो निर्भर, सेकंड में देखेंगे तो सम्मान, इनका कुछ ना कुछ अर्थ बन रहा है। इसमें अगर देखेंगे तो आत्मीय, ये पूरा शब्द है। फोर्थ है परमात्मा। तो देखिए इसमें पहचान पा रहे होंगे आप, उपसर्ग क्या होता है, सबसे स्टार्टिंग में लगता है शब्द के, किसी भी शब्द के। तो स्टार्टिंग में फोर्थ वाले ऑप्शन में क्या आ रहा है, परम आ रहा है। तो परम जो आ रहा है इसमें, ये हमारा परम उपसर्ग आ रहा है इसमें, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन ही सही हो जाएगा क्योंकि हमसे नहीं पूछा है। बाकी में, बाकी सभी में आत्म उपसर्ग यूज़ किया गया है। अब अगर बात करें हम सेकंड क्वेश्चन की, तो ये जुलाई 2013 में पूछा गया था। तो इसमें देखिए जो ग्रुप हमें बताना है वो बताना है प्र उपसर्ग से बनने वाला शब्द समूह कौन सा है। तो प्र उपसर्ग का हमने अभी जाना था स्टार्टिंग में ही, तो हमें मूल शब्द पहचानना होगा। तो ये ऐसा ऑप्शन आ रहा है, ये वाला थर्ड ऑप्शन में। तो इसमें अगर हम देखें मूल शब्द मिल जाएंगे हमें पत्र, इसमें देश, इसमें भाव। बाकी में अगर हम देखें तो किसी में भी कंप्लीट प्र उपसर्ग से बनने वाला शब्द समूह नहीं है। इसमें अगर हम देखें प्रत्येक में प्रति उपसर्ग लगा है, इसमें भी प्रति उपसर्ग लगा है और इसमें भी प्रति उपसर्ग लगा है। तो मतलब पूरा जो शब्द समूह है वो है थर्ड ऑप्शन में, थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा, किस शब्द में ना उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया जा सकता है? आप एक मेथड और होता है उपसर्ग या प्रत्यय को पहचानने का कि आप वाक्य उससे बनाकर देखें। अब जैसे हमसे ये पूछा है इसमें ना उपसर्ग का प्रयोग किसमें नहीं किया गया है, तो हम इसे हर शब्द में लगाकर देखेंगे। जैसे पहला शब्द बनेगा ना काबिल, सेकंड होगा ना हाजिर, तो ना हाजिर तो कोई होता ही नहीं है। अगर हमें हाजिर का अपोजिट बनाना होता है तो हम गैर हाजिर बोलते हैं, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। बाकी का अगर देखें तो ये नापसंद हो जाएगा और ये हो जाएगा नावाकिफ़, तो आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, क्योंकि इसमें अगर हम इसका अपोजिट बना, ज़्यादातर ना लगाकर हमने अपोजिट ही बनाया है इन शब्दों का, तो इसमें अगर हमें अपोजिट बनाना होता है तो हम गैर हाजिर लगाते हैं, गैर उपसर्ग लगाते हैं इसमें। अब बात करेंगे प्रत्यय की, तो उम्मीद है कि उपसर्ग आपने समझ लिया होगा अच्छे से। बस आप उन बाईस उपसर्ग को एक बार नज़र देख लेना, एक नज़र देख लेना तो आपको वो याद रहेंगे। प्रत्यय कौन से होते हैं? प्रत्यय होते हैं जो शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं। तो देखिए अपोजिट है ये उपसर्ग का, उपसर्ग का ये अपोजिट है, क्योंकि उपसर्ग क्या होता है, वर्ड के स्टार्टिंग में जोड़ा जाता है, लेकिन प्रत्यय वर्ड के लास्ट में जोड़ा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि वही कि लास्ट में जोड़े जाते हैं ये, और मूल शब्द के लास्ट में जोड़े जाते हैं। जैसे हमने देखा था कि उपसर्ग तो मूल शब्द के स्टार्टिंग में जोड़े जाते हैं और अर्थ बदल देते हैं, शब्द का कुछ और अर्थ बदल देते हैं उसका। ऐसे ही प्रत्यय लास्ट में जुड़कर अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो लेकिन जो ये उपसर्ग या प्रत्यय होते हैं दोनों, इनका कोई स्वतंत्र स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है। तो प्रत्यय का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है और मतलब हम हम इनको अलग से इस्तेमाल नहीं कर सकते। सॉरी, उपसर्ग तो को तो हम एक तरह से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्रत्यय का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है। हम जानेंगे किस तरह से। जैसे हम बात करें अगर प्रत्यय की, एग्जाम्पल के तौर पर अगर देखें तो देखिए जो हमारा पहला शब्द है इसमें समाज जो है ये है मूल शब्द, और जो इक है ये है इसमें प्रत्यय। तो इक अगर शब्द हम देखें कुछ अर्थ इसका नहीं निकल रहा है, लेकिन अगर हम समाज को देखें तो समाज का एक अर्थ है, तो ये अर्थपूर्ण शब्द है जिसे ही जिसे हम मूल शब्द कहते हैं। तो मूल शब्द में प्रत्यय जोड़ने पर एक नया शब्द बन शब्द बन गया है जिसे हम कहेंगे सामाजिक। ऐसे ही सुगंधित बना है, सुगंध मूल शब्द है इसमें और इत प्रत्यय है। भूलना मूल शब्द है और अक्कड़ प्रत्यय है। तो आप देख सकते हैं ये अर्थहीन शब्द हैं, इनका कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है।
तो भूलना प्लस अक्कड़ बन गया भुलक्कड़। इस तरह से और भी काफ़ी सारे प्रत्यय हैं। तो प्रत्यय के टाइप्स भी होते हैं, कई तरह के होते हैं प्रत्यय। जैसे संस्कृत के प्रत्यय होते हैं, हिंदी के होते हैं, विदेशी भाषा के होते हैं। जनरली आपके जो एग्ज़ाम में आते हैं वो आते हैं हिंदी के ही आते हैं, तो ज़्यादा डीप में पढ़ने की से ज़रूरत नहीं है, बस एक जनरल आइडिया आप ले लेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि ज़्यादा पोर्शन इसका आता भी नहीं है, एक दो मार्क्स का ही आता है ये, तो इतना समझ लेंगे तो काफ़ी रहेगा, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ने होते हैं। तो अब हम चलते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की तरफ, इनसे हम समझेंगे किस तरह से हम प्रत्यय को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब जैसे फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, फर्स्ट क्वेश्चन है विकसित शब्द में प्रत्यय है, ये आया था दिसंबर 2019 में। तो विकसित का अगर हम मूल शब्द देखें तो इसका मूल शब्द होगा विकास, और इसमें प्रत्यय लगा हुआ है इत, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि इसमें देख रहे हैं आप छोटी ई की मात्रा लगी हुई है, तो ये हो जाएगा इत प्रत्यय इसमें, तो आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। पाठांश में प्रयुक्त आध्यात्मिकता शब्द किन उपसर्ग प्रत्ययों से बना है? देखिए अब जो लेटेस्ट जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इसी फॉर्मेट पर पूछे जाते हैं, उपसर्ग और प्रत्यय दोनों पूछे जाते हैं उसमें। या तो फिर ये पूछा जाता है जैसे किसी में उपसर्ग डबल लगा, लगा रहता है, जो हमने अभी लास्ट टाइम देखा है, डबल उपसर्ग लगा होगा या डबल प्रत्यय लगा होगा, तो इस तरह के क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं। तो जुलाई 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, उपसर्ग और प्रत्यय दोनों ही इसमें लगे हुए हैं। आध्यात्मिकता का हमें बताना है, इसमें हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, अधि प्लस अधि इक और ता। तो अधि तो देखिए उपसर्ग लग गया इसमें स्टार्टिंग में, और प्रत्यय लगा हुआ है इसमें डबल लास्ट में इक और ता, तो बन गया आध्यात्मिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अनहद शब्द में क्या है? उपसर्ग है, प्रत्यय है, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो इसमें देखिए हद होता है एक अर्थपूर्ण शब्द, तो इसका मतलब अन इसमें उपसर्ग है, तो सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। दिसंबर 2018 का क्वेश्चन है। सहभागिता शब्द का निर्माण किस उपसर्ग और प्रत्यय से हुआ है? इसमें जो मूल शब्द होगा वो होगा भाग। भाग होता है मतलब भाग लेना होता है, जैसे किसी चीज़ में पार्ट लेना, भाग लेना, उसे हम बोलते हैं। तो ये मूल शब्द अगर हमने निकाल लिया तो बनेगा इसमें उपसर्ग और प्रत्यय क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा सह प्रश इता। तो छोटे ई की मात्रा इसमें यूज़ हुई है, तो इसलिए हम ई, ये वाला ई लेंगे, तो थर्ड ऑप्शन इसमें हो जाएगा। जुलाई 2019 का एक क्वेश्चन है। सांस्कृतिक में प्रत्यय है, तो सांस्कृतिक में प्रत्यय होगा कौन सा?
ये हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। फिर है अनिश्चित शब्द में कौन सा प्रत्यय आ सकता है? तो अनिश्चित में हम यूज़ करके देख सकते हैं, जैसे कि अनिश्चित थी तो ऐसा तो कोई शब्द नहीं होता, ये भी कुछ ऐसे ही प्रोनाउंस होगा। और अनिश्चितता, हाँ हम ये कह सकते हैं कि ये वाला ऑप्शन हो सकता है, तो थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों हैं? देखिए उपसर्ग और प्रत्यय एक साथ पूछे जा रहे हैं ज़्यादातर आजकल, तो इसमें आ जाएगा सेकंड ऑप्शन। आप देख सकते हैं चल तो हो गया इसमें मूल शब्द, इत हो गया उप प्रत्यय और प्र हो गया उपसर्ग, तो ये बन जाएगा प्रचलित, क्योंकि ई ये मात्रा के रूप में यूज़ हो जाता है तो प्रचलित हो जाएगा इसका आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है किस शब्द में एक प्रत्यय का प्रयोग नहीं किया जा सकता? इसको भी हम यूज़ करके देखेंगे, शब्द में शब्द बनाकर देखेंगे इसका। तो जब अगर इस तरह से आपसे पूछा जाए कि ये वाला प्रत्यय या फिर ये वाला उपसर्ग किसमें यूज़ नहीं हो सकता, तो सभी शब्दों में आप उसको यूज़ करके देखें। जैसे हम जीव का, जीव में अगर इसे ऐड करें तो बन जाएगा जैविक, स्वभाव का बन जाएगा स्वाभाविक, प्रकृति में ऐड करें तो प्राकृतिक, और भय में ऐड करें तो भयिक, ऐसा कोई शब्द नहीं होता है, तो यही हो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि नहीं पूछा है, फोर्थ ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। किस शब्द में दो प्रत्ययों का प्रयोग हुआ है? देखिए डबल डबल प्रत्यय या डबल उपसर्ग, ये बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं, या फिर उपसर्ग और प्रत्यय पूछ लिया जाता है। तो दो प्रत्यय का यूज़ किस में हुआ है? ये हुआ है वास्तविकता में। अगर हम मूल शब्द देखेंगे तो इसमें होगा वा, वास्तव मूल शब्द, और इक एक प्रत्यय हो जाएगा इक, वास्तविक बन जाएगा, और एक प्रत्यय हो जाएगा ता, तो वास्तव इक और ता से मिलकर बनेगा वास्तविकता। तो ये दो प्रत्यय इसमें यूज़ हुए हैं। किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों हैं? अब देखिए ये भी कुछ इस तरह का ही क्वेश्चन है। अब इसको अगर हम देखें तो इसमें ये लास्ट वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। फल तो ये अर्थपूर्ण शब्द है, तो स जो है ये उपसर्ग हो गया और ता ये हो गया प्रत्यय, बन गया सफलता। तो काफ़ी इजी है, एक बार ट्रिक आप समझ लेते हैं तो बहुत इजी इजीली आप फाइंड आउट कर पाएंगे। दर्शनीय शब्द में प्रत्यय है, सितंबर टू थाउजेंड फोर्टीन में ये पूछा गया था। तो प्रत्यय हमसे पूछा है। अब क्योंकि इसमें बड़े ई की मात्रा दी हुई है तो हमारा कुछ ऐसा ही ऑप्शन होगा, दर्शन प्लस ई से मिलकर ये बना है, तो ये हो जाएगा दर्शनीय। शरीर में एक प्रत्यय लगने पर क्या शब्द बनेगा?
तो देखिए इसमें छोटे ई की मात्रा हम यूज़ करेंगे। छोटे ई की मात्रा देखिए, एक तो शारीरिक, तो शारीरिक तो जैसे शब्द कोई होता ही नहीं है, तो ये तो वैसे ही एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि बड़े ई की मात्रा इसमें आ रही है। अब बाकी ये दो शब्द बचते हैं, तो शारीरिक ये भी रॉन्ग हो जाएगा और ये सही हो जाएगा शारीरिक, ये बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। तो इसमें वर्तनी का भी आपको knowledge होनी चाहिए। जुलाई 2013 में ये पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक प्रत्यय का उदाहरण है। तो देखिए इक प्रत्यय से बहुत पूछे गए हैं। इक प्रत्यय का उदाहरण है सांस्कृतिक, तो देखिए तो रिपीट ही हो गया है, उसमें कुछ और तरीके से पूछा गया था और इसमें कुछ और तरीके से पूछा गया है। थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, ये तो देखने से ही पता चल रहा है। किस शब्द में इक प्रत्यय का प्रयोग नहीं है, तो इसमें भी हम बता सकते हैं। देखिए इक मतलब ये ई जो है ये मात्रा है, एक तरह से मात्रा के रूप में हम यूज़ करते हैं। जब प्रत्यय जो होता है उसमें तो ई हम लिखते हैं, लेकिन जब हम इसे मूल शब्द के साथ जोड़ते हैं तो ये मात्रा के रूप में यूज़ होता है। तो जैसे व्यवसाय था ये और एक जोड़ दिया हमने तो बन गया व्यवसायिक। राजनीति था ये और राजनीति में हमने एक जोड़ दिया तो राजनीतिक बन गया। सार्थक में हमने ऐसा कुछ जोड़ा नहीं है तो ये गलत हो जाएगा। संस्कृति में हमने जोड़ दिया है एक तो ये बन गया सांस्कृतिक। तो थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, नहीं हमसे पूछा है इसमें। फिर है बौद्धिक ऐतिहासिक शब्दों में मूल शब्द तथा प्रत्यय हैं। तो देखिए ज़्यादातर यही पूछा गया है, डबल डबल ऑप्शन ही पूछे जाते हैं, किसी भी तरह से पूछ ले चाहे। तो बौद्धिक, देखिए बौद्धिक का मतलब क्या होता है? बौद्धिक मतलब बुद्धि से संबंधित, मतलब इसमें मूल शब्द क्या हो गया? बुद्धि। तो बुद्धि वाला हमारा ऑप्शन बस यही है। अगर आपको ये भी आता है ना तो आपको और कुछ चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मूल शब्द हो गया बुद्धि, एक प्रत्यय लगने के बाद बौद्धिक बन गया। ऐतिहासिक क्या है? ऐतिहासिक होता है इतिहास से संबंधित, तो मूल शब्द हमें मिल गया है इतिहास और एक प्रत्यय लगने में बन जाएगा ऐतिहासिक। तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान में एक प्रत्यय लगाने से शब्द बनेगा। तो विज्ञान में एक प्रत्यय लगाने से बन जाएगा वैज्ञानिक, ये सेकंड ऑप्शन इसमें आ जाएगा, करेक्ट हो जाएगा ये। साहित्य शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनेगा। तो देखिए एक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक तो आपको रट लेना अच्छे से। तो साहित्य में एक लगाने से बनेगा साहित्यिक। ई को क्योंकि हम छोटे ई की मात्रा में हम कन्वर्ट कर देते हैं, ई मात्रा में कन्वर्ट कर देते हैं हम इसे, जब हम इसका नया शब्द बनाते हैं।
तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ या रिलेटिव्स के साथ। और इसके अलावा अगर आप आप चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को फॉलो करें, study more knowledge को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.